Hi guys, welcome back to my channel. तो सर्दियों में आप अपने सफ़ेद बालों को जड़ों से कैसे बाल काला बना के रखें, वो भी लंबे टाइम तक, आज मैं आपको बताऊँगी। तो ये देखिए, मैंने उसे बालों में अप्लाई किया हुआ है, बहुत अच्छा रिजल्ट है इसका। इसे लगाने से आप अपने बालों को बहुत लंबे टाइम तक सर्दियों में काला बना के रख सकते हैं, क्योंकि सर्दियों का मौसम ऐसा होता है, बहुत लोगों को साइनस होता है, मेहंदी लगाकर कोल्ड हो जाता है। तो ये चीज़ जो आज मैंने बालों में लगाई है, ये ऐसे ही इसे लगाकर आप अपने बालों को लंबे टाइम तक काला बना के रख सकते हैं सर्दियों में। और इससे ना आपको कोल्ड होने का डर रहेगा, ना ही आपको साइनस की प्रॉब्लम है तो वो उसमें कोई दिक्कत होगी। और इसे हर एज वाले इस्तेमाल कर सकते हैं, यानी कि आप फोर्टी के बाद, जैसे forty, fifty, sixty, seventy, eighty, आप उसके बाद आप फोर्टी के बाद आपके बहुत ज़्यादा वाइट बाल हैं तो आप इसे बेझिझक इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि मैंने भी इसे लगाया हुआ है। तो आप इसे ट्राई करिए कीजिएगा और कैसा लगा वो मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। और प्लीज़ चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, जैसे वो आपके साथ वाले भी इसका फ़ायदा उठा सके, क्योंकि ये चीज़ें ऐसी हैं जो आपको हर कोई इतनी डिटेल में नहीं बताएगा। तो ट्राई कीजिएगा। और चलिए इसे मैंने कैसे बनाया, इसमें क्या क्या इस्तेमाल यूज़ किया है वो आगे वीडियो।
और आज आप मैं आपको कत्थे से बनने वाली एक बहुत अच्छी डाई के बारे में बताऊँगी। इसे लगाकर आप अपने बालों को 10 से 15 मिनट में बहुत अच्छा कलर दे सकते हैं। और ये ऐसा नहीं है कि मैं आपसे झूठ शेयर कर रही हूँ, ये बहुत ही अच्छी और बहुत ही टेस्टेड वीडियो जो आज मैं आपको बता रही हूँ। तो आप कत्थे से और इसके साथ क्या मिक्स करेंगे जो जिससे कि आपके बालों में बहुत अच्छा कलर आ जाए, वो मैं आपको बताऊंगी। लेकिन प्लीज़ उससे पहले चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर कीजिएगा, जिससे कि आप मेरी वीडियो को पसंद करते हैं तो मुझे लाइक कर सके, अच्छा कमेंट कर सके और पसंद आती है तो किसी और के साथ भी शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए फटाफट शुरू करते हैं कत्थे से बनने वाली डाई। इसके लिए देखिए आपको लेना है पाउडर वाला कत्था। अगर आपको पाउडर वाला नहीं मिलता है, आपको डली वाला मिलता है तो आप वो भी ले सकते हैं। उसके बाद आपको क्या करना है, ये देखिए इस तरीके से इसको भिगा कर रख लीजिएगा। ये मैंने लिया है दो चम्मच कत्था और इसको मैंने पानी में भिगा के रखा हुआ था। पानी आपको ये कत्था आप थोड़ा ज़्यादा भी ले सकते हैं अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा बड़े हैं तो। अगर आपको जड़ों के लिए चाहिए, खाली अपने रूट टचअप के लिए चाहिए तो आप उस इसी तरीके से।
और अब इसमें हम मिलाएंगे इंडिगो। इंडिगो पाउडर बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है बालों को काला बनाने के लिए और हर उम्र में इसे हम इस्तेमाल कर सकते हैं। तो कत्थे को और इंडिगो दोनों को हम इनका अच्छे से पेस्ट बना लेंगे और उसके बाद इसे मैं आपको लगा कर दिखाऊंगी कि वाइट बालों पर ये कितनी जल्दी असर करता है, क्योंकि इंडिगो और कत्था दोनों जब आप मिक्स करके लगाते हैं तो इससे बालों का कलर बहुत ही जल्दी ब्लैक आता है, इससे रेड कलर नहीं आता है। और जो लोग फर्स्ट टाइम में इसे यूज़ कर रहे हैं तो वो हो सकता एक बार पहले हिना का इस्तेमाल कर लें तो उससे, क्योंकि आपके बालों में और अच्छा कलर आएगा। तो इसको पेस्ट को बनाने के बाद आपको कम से कम 20 से 25 मिनट अपने बालों में लगाना है। 20 से 25 मिनट में ही ये बहुत अच्छा कलर आपके बालों में दे देगा और इसका कलर लॉन्ग लास्टिंग आता है। बस आपको ये ध्यान रखना है, इसके बाद आपको ऑयल इस्तेमाल नहीं करना है और ना ही शैम्पू करना है। आपको जो भी इस्तेमाल करना है ऑयल या शैम्पू अगले दिन या एक दो दिन छोड़कर आप इस्तेमाल करें। इसको घोलने के बाद आप इसे पाँच से सात मिनट रख दीजिएगा तो ये थोड़ा थिक हो जाएगा।
जैसे हम हिना का पेस्ट बनाते हैं, उसी तरीके से आपको इसका पेस्ट बनाना है, जिससे कि आप ब्रश की सहायता से लगा सकें। और इसे इस तरीके से आप देखिए वाइट वालों को अच्छे से कवर कर लीजिएगा और कवर करने के बाद आप इसे छोड़ दीजिएगा 20 से 25 मिनट। उसके बाद आप देखेंगे जैसे जैसे ये ड्राई होता रहेगा, बालों में बहुत ही अच्छा कलर लाएगा और इसका कलर ब्लैक हो जाता है बिल्कुल। तो आप देख सकते हैं ये बहुत ही अच्छी रेमेडी है और इससे हर उम्र में आप अपने बालों को काला बना सकते हैं। तो ट्राई ज़रूर कीजिएगा और उसके बाद आपको इसका रिज़ल्ट कैसा लगा वो मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा और प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। Thank you everyone.